Kingdom protista, protista में कौन-कौन आते हैं? यूकैरियोट यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म जो मॉइस्ट हैबिटेट में रहते हैं, जिनके अंदर सेल वॉल या तो सेलुलोजिक होती है या एब्सेंट होती है। इनके अंदर double membrane cell organelle present होते हैं। इनके राइबोसोम 80S टाइप के होते हैं। इनके सीलिया और फ्लैजिला में नाइन प्लस टू का अरेंजमेंट होता है और ये ऑटोट्रॉफ भी होते हैं और हेटरोट्रॉफ भी होते हैं और पैरासाइट भी कई होते हैं। हेटरोट्रॉफ में पैरासाइट भी होंगे और सेप्रोट्रॉफ भी होंगे। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इनके अंदर मिलता है। अब इनका क्लासिफिकेशन देखते हैं। इनके क्लासिफिकेशन को देखें तो इनको बेसिकली पाँच मेजर कैटेगरीज में बांटा गया है। पाँच मेजर ग्रुप्स हैं, क्राइसोफाइट्स, डाइनोफ्लैजिलेट्स, यूग्लिनॉइड्स और मिक्सोमाइकोटा, जिनको स्लाइम मोल्ड भी कहते हैं, और लास्ट है प्रोटोजोआ, जिनको प्राइमरी एनिमल भी कहते हैं। सबसे पहले आते हैं क्राइसोफाइट्स। क्राइसोफाइट्स के अंदर जो है डायटम और डेस्मिड्स आते हैं। डेस्मिड को हम गोल्डन एल्गी भी कहते हैं। डायटम, डेस्मिड्स का दूसरा नाम क्या है? गोल्डन एल्गी। कहीं-कहीं ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है, what is the other name of chrysophyte, तो आप लिख सकते हैं क्राइसोफाइट का दूसरा नाम क्या है? गोल्डन एल्गी। ओके, ये चीफ प्रोड्यूसर होते हैं ओशंस और एक्वेटिक जो, अ, इकोसिस्टम होते हैं उनके अंदर सबसे बड़े, सबसे मेन जो प्रोड्यूसर होते हैं वो ये होते हैं। डायटम्स और डेस्मिड जो होते हैं फ्री फ्लोटिंग फाइटोप्लैंक्टन है। फाइटोप्लैंक्टन मतलब एक तरह के बहुत छोटे प्लांट लाइक ऑर्गेनिज्म को बोलेंगे फ्री फ्लोटिंग फाइटोप्लैंक्टन। ये फ्री फ्लोट करते हैं, पानी के ऊपर तैरते रहते हैं। ये ऑटोट्रॉफ होते हैं, इनके अंदर क्लोरोफिल प्रेजेंट होता है। क्लोरोफिल किसके अंदर होता है? क्लोरोप्लास्ट के अंदर होता है। Diatom covered by silica shell. Diatoms के ऊपर सिलिका का शेल होता है जो सोप बॉक्स की तरह होता है, जैसे मिठाई का डब्बा होता है ना, वैसी इसकी स्ट्रक्चर होती है और इसके अंदर डायटम रहते हैं। ठीक है, जब डायटम मर जाते हैं तो सिलिका का शेल पड़ा रह जाता है और वो क्या करता है, हमेशा रहता है। ठीक है, इसी वजह से अर्थ को डायटमीशियस अर्थ भी कहा जाता है। इनके सिलिका के जो शेल होते हैं जो ब-, बाद में ये क्या करते हैं, पतली पतली बहुत फाइन सैंड बनाते हैं। इसे हम अलग-अलग कामों में यूज करते हैं, जैसे कि पॉलिशिंग के अंदर या फिल्टरेशन के अंदर भी यूज करते हैं। इनके इन सिलिका शेल्स को फ्रस्ट्यूल भी कहते हैं। तो ये था मेन क्राइसोफाइट, जिसके मेन मेंबर कौन थे? डायटम्स और डेस्मिड, जिनको हम गोल्डन एल्गी भी कहते हैं। अगेन इनकी खास बात क्या थी कि ये जो हैं क्या हैं, चीफ प्रोड्यूसर हैं ओशंस के या एक्वेटिक फूड चेन के। ठीक है, इसके बाद में आता है डाइनोफ्लैजिलेट। अब आपको नाम से ही पता चल गया कि इनके अंदर फ्लैजिला हैं और कितने हैं, दो हैं। इनके नाम से पता चल गया आपको।
सेल वॉल इनकी कैसे होती है? सेल वॉल इनकी सेलुलोसिक प्लेट से बनी होती है। सेल वॉल के अंदर क्या होती हैं? सेलुलोसिक प्लेट होती हैं। इनके अंदर दो परपेंडिकुलर फ्लैजिला होते हैं। दोनों फ्लैजिला एक दूसरे के क्या होते हैं? 90 डिग्री एंगल पे होते हैं। इनके अंदर क्या होता है? ये रैपिड डिवीजन करते हैं, बहुत तेजी से डिवीजन करते हैं और एक और खास काम करते हैं, टॉक्सिन फॉर्मेशन करते हैं, टॉक्सिन सिक्रेशन करते हैं। क्लियर है? इनके अंदर एक और खास बात होती है। अच्छा, आप लोगों ने टेन कमांडेंट सुने होंगे जिसमें जो जूस है रिलीजन, उनके अंदर टेन कमांडेंट्स होते हैं। टेन कमांडेंट्स जो हैं वो भगवान ने दस आदेश दिए थे। उनको दस आदेश को देने से पहले उन्होंने भगवान ने दस आपदाएं दी थी, दस हैजार्ड्स पैदा की थी। उनमें सबसे था कि नील नदी का पानी जो है, नाइल जो है, नाइल का पानी रेड हो गया, खून से बन गया। वो खून से कैसे बन गया था? एक्चुअली क्या होता है कि नाइल के पानी में बहुत ज्यादा क्वांटिटी में क्या हुए, ये डायनोफ्लैजिलेट आ गए। ये डायनोफ्लैजिलेट किस कलर के थे? रेड कलर के थे, ठीक है। तो इस वो पानी पूरा का पूरा कैसा हो गया? लाल हो गया और लोगों ने कहा ये पानी खून हो गया है। उस पानी को पीने से लोग मर गए, मरने लगे। क्यों मरने लगे? क्योंकि ये क्या निकालते हैं? टॉक्सिन निकालते हैं, तो पानी में टॉक्सिन हो गया और टॉक्सिन को पी पी के लोग मरने लगे। एक आता है वर्ड रेड टाइड। कभी कभी समुद्र के अंदर, सी के अंदर, ओशन के अंदर इतनी तेज तेज लहरें निकलती हैं जिनमें खूब सारे क्या होते हैं, ये डायनोफ्लैजिलेट होते हैं। इनका कलर कैसा होता है? रेड होता है। तो ये कैसी दिखती हैं? रेड टाइड, लाल लहरें दिखती हैं। इनके अंदर होने वाले माइटोसिस को डायनोमाइटोसिस कहते हैं, ठीक है। ये क्या है? मोस्टली मराइनल होते हैं, यानी समुंदर में रहते हैं, पर कुछ जो हैं वो कहां रहते हैं? फ्रेश वाटर में भी रहते हैं। क्लोरोफिल इनमें क्लोरोप्लास्ट में होता है। अदर पिगमेंट कौन से होते हैं जो इनको स्पेसिफिक कलर देते हैं? जैसे अगर रेड वाला है तो उसके अंदर रेड पिगमेंट होगा। इनको गोल्डन ब्राउन एल्गी भी कहते हैं, डायनोफ्लैजिलेट्स को गोल्डन ब्राउन एल्गी भी कहते हैं, ठीक है। इसका सबसे कॉमन एग्जांपल है जो रेड टाइड और रेडनेस के लिए जिम्मेदार है, उसको बोलते हैं गोनियोलेक्स। क्या बोलते हैं बेटा? गोनियोलेक्स। गोनियोलेक्स ही रेड टाइड और नाइल के अंदर जो पूरी लाल कर दी थी उसके लिए जिम्मेदार था। अब आता है यूग्लिनॉइड। यूग्लिनॉइड जो है एक्वेटिक होते हैं, मोस्टली फ्रेश वाटर मिलते हैं, ठीक है। Connecting link between plant and animal, euglenoid plant और एनिमल के कनेक्टिंग लिंक होते हैं। इनके अंदर क्या होता है? इनके अंदर क्लोरोप्लास्ट भी मिलता है और ये क्या करते हैं, जो एनिमल की तरह खाना भी खाते हैं, फेगोसाइटोसिस भी करते हैं। ये मिक्सोट्रॉफ हैं, autotroph in the sunlight, heterotroph in the night, ठीक है। ये जैसे बाबे होते हैं ना, ठीक है, ये क्या है, दिन के अंदर तो क्या करेगा, खाना सनलाइट से बनाएगा, मैं तो वेज नॉन वेज हूं, वेज हूं, और रात को बगल में से कोई भी जा रहा होगा उसको खा जाएगा, रात को ये नॉन वेज है।
ओके, तो अब फिजिकली ये स्ट्रांग होते हैं क्योंकि इनके बाहर क्या होता है, आउटर मोस्ट लेयर पेलिकल होती है जो कि झटके झेलने के लिए होती है, झटके झेल सकती है। दूसरा आता है, इन पे दो फ्लैजिला होते हैं, दोनों अनइक्वल होते हैं, एक बड़ा और एक छोटा, ठीक है। बड़ा जो अब लेकिन दिखते दोनों एक जैसे ही हैं, ठीक है, इस वजह से ये ये फ्लैजिला से मूवमेंट करते हैं। ये क्या करते हैं, फ्लैजिला से मूवमेंट करते हैं। इनके अंदर क्लोरोप्लास्ट मिलता है और इसका एग्जाम्पल है यूग्लीना। इनका एग्जाम्पल क्या है, यूग्लीना। एग्जाम्पल क्या है इनका, Euglena. Let's repeat the euglenoid. Euglenoid का मेन एग्जाम्पल क्या है, यूग्लीना, ठीक है। यूग्लीनॉइड जो होते हैं एक्वेटिक होते हैं, मेनली फ्रेश वाटर में रहते हैं। ये कनेक्टिंग लिंक है बिटवीन the plant और एनिमल के। प्लांट की तरह ये ऑटोट्रॉफ होते हैं, इनके अंदर क्लोरोफिल मिलता है, लेकिन एनिमल की तरह ये हेटेरोट्रॉफ भी होते हैं। ये रात को अगर उनके बगल से कोई जा रहा होगा तो उसे खा भी जाएँगे, ठीक है। इसे कहते हैं मिक्सोट्रॉफ। ओके, इस तरह के न्यूट्रिशन को क्या कहते हैं, मिक्सोट्रॉफ न्यूट्रिशन। फिजिकली ये स्ट्रांग होते हैं, इनकी शेप फिक्स होती है क्योंकि इनके ऊपर एक मोटी लेयर चढ़ी होती है प्रोटीन की, जिसे पेलिकल कहते हैं। ये पेलिकल शॉक एब्जॉर्बिंग होती है, ठीक है, झटका झेल सकती है। ये पानी में फ्री लिविंग मोटाइल मूवमेंट करते रहते हैं। मूवमेंट करने के लिए इनके अंदर लोकोमोटरी स्ट्रक्चर होते हैं फ्लैजिला। इनके अंदर दो फ्लैजिला होते हैं, एक छोटा और एक लंबा। अब आपकी बुक के अंदर फ्लैजिला जो एनिमल दिखेगा उसके अंदर क्या होगा, एक ही फ्लैजिला दिख रहा है। एक्चुअली दोनों फ्लैजिला एक दूसरे से चिपके हुए होते हैं, इसीलिए दिखाई एक दे रहा है, ठीक है। इनके अंदर क्लोरोप्लास्ट होता है और क्लोरोप्लास्ट में क्लोरोफिल भी होता है। एग्जाम्पल है यूग्लीना, ठीक है। एक बार मैं दोबारा से बता दूँ, ये क्या है, प्लांट और एनिमल के बीच की कनेक्टिंग लिंक है, ठीक है बेटे। इसके बाद में आता है स्लाइम मोल्ड्स। स्लाइम मोल्ड्स जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट कैटेगरी है, ठीक है। ये मल्टी न्यूक्लिएटेड होते हैं, ठीक है। प्रीवियसली नोन एज फंगस, इसको पहले फंगस माना जाता था, एक्टिनोमाइसिटीज कहा जाता था, ठीक है। ये सेप्रोट्रॉफ होते हैं, मल्टी न्यूक्लिएट मैंने आपको बता ही दिया था। इनकी मल्टी न्यूक्लिएटेड स्टेज को बोलते हैं प्लाज्मोडियम। इनमें रिप्रोडक्शन किससे होता है, स्पोर से होता है, और स्पोर किसमें बनते हैं, फ्रूटिंग बॉडी नाम की स्ट्रक्चर में बनते हैं, ठीक है। स्पोर डिस्पर्स बाय एयर, इनके स्पोर किससे फैलते हैं, एयर से फैलते हैं। High environmental resistance capacity, environment कैसा भी हो इनके अंदर उसको झेलने की कैपेसिटी होती है। एक्चुअली होता क्या है, ये शुरुआत में जब स्पोर इसके फैलते हैं तो सिंगल न्यूक्लियस होता है, ठीक है। फिर जैसे ही कहीं गिरता है और उसको वहाँ खाना मिल जाता है, ये कचरा खाता है, ठीक है, ये एक तरह का सेप्रोट्रॉफ है तो ये कचरा खाता है, तो जैसे ही गिरेगा, गिरने के बाद में क्या होगा, ये क्या करेगा, डिवीजन करेगा, ठीक है। डिवीजन करेगा तो सिर्फ न्यूक्लियस का डिवीजन करेगा और किसी चीज का नहीं, एक से दो न्यूक्लियस, दो से चार न्यूक्लियस, तो सेल एक रहेगी, न्यूक्लियस बढ़ते जाएँगे, ठीक है, और मल्टी न्यूक्लियर स्टेज आ जाएगी। इसका नाम क्या है, प्लाज्मोडियम, ठीक है बेटे।
इसीलिए ये कैसा दिखता है? स्लाइमी दिखता है, इसीलिए इसे स्लाइम मोल्ड कहते हैं। कचरे पर क्या उगती है? मोल्ड उगती है, लेकिन अगर वो स्लाइमी अगर सब्सटेंस है तो कहेंगे स्लाइम मोल्ड, और वो मोल्ड नहीं है, वो फंगस नहीं है, वो क्या है? वो वो एक तरह का प्रोटिस्टा है। समझ में आया बेटे? अब हम बात करते हैं इसकी दूसरी बात जो बहुत इंपॉर्टेंट है। इसकी मल्टी न्यूक्लिएट स्टेज को प्लाज्मोडियम कहते हैं। बेटे एक बात ध्यान रखना, प्लाज्मोडियम एक और भी चीज है, एक और ऑर्गेनिज्म भी, एक और ऑर्गेनिज्म को भी प्लाज्मोडियम कहते हैं। किसको? जो मलेरिया पहलाने, मलेरिया कॉज करने वाला जो पैरासाइट है, पैथोजन, पैथोजन है, उसे भी क्या कहते हैं? प्लाज्मोडियम कहते हैं। ठीक है, पर वो उसका नाम है, ठीक है, और ये इसकी स्टेज है। ठीक है, the stage, multicellular stage of slime mould is Plasmodium. ठीक है, the name of malaria parasite Plasmodium. दोनों सेम है, लेकिन एक स्टेज है और एक नेम है। समझ में आ गया बेटू? इसके बाद आता है protozoa. Protozoa, protozoa primary animal, proto माना प्राइमरी, जोआ मतलब एनिमल। ठीक है, इनका पहले एनिमल, फर्स्ट एनिमल माना जाता है। ठीक है, इनके अंदर सेल वॉल नहीं होती, याद रहेगा। इनके अंदर क्या होती है? सेल वॉल नहीं होती, प्लास्टिड नहीं होते, लार्ज वैक्यूल नहीं होते, यूनिसेलुलर यूकैरियोट विद सेंट्रोसोम, इनके अंदर सेंट्रोसोम मिलता है। सेंट्रोसोम जो डिवीजन करने, सेल डिवीजन में काम आता है, वो इनके अंदर मिलता है। ये हेटेरोट्रॉफ होते हैं, अपना खाना खुद नहीं बनाते। ठीक है, और इनकी बॉडी की श-, इनकी, जो शेप है वो अलग-अलग होती है। ठीक है, अगर ये फिक्स भी हो सकती है और चेंजिंग भी हो सकती है, इरेगुलर भी हो सकती है। इनकी बॉडी पर जो सेल मेम्ब्रेन होती है उसके बाहर कोई ना कोई कवरिंग मिल भी सकती है और नहीं भी। सेल मेम्ब्रेन है उसके बाहर या तो कुछ भी नहीं मिलेगा, अगर मिलेगा तो अगर केमिकली इनएक्टिव लेयर मिलेगी तो वो होगी क्यूटिकल, और फिजिकली इनएक्टिव लेयर मिलेगी, फिजिकल स्ट्रॉन्ग लेयर मिलेगी, उसे बोलेंगे पेलिकल। इनके अंदर क्या होता है, ये जनरली फ्रेश वाटर में मिलते हैं लेकिन मराइन वाटर में भी मिलते हैं। इनके अंदर लोकोमोटरी ऑर्गन जो होते हैं सूडोपोडिया, फ्लैजिला, सीलिया या एब्सेंट भी हो सकते हैं। इनके अंदर एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन फिशन से होता है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी इनके अंदर होता है। इनको किसके बेसिस पे क्लासिफाई किया गया है? लोकोमोटरी स्ट्रक्चर के बेसिस पे, कैसे ये चलते हैं उसके बेसिस पे इनको क्या किया गया है, क्लासिफाइड किया गया है। इसके कितने ग्रुप हैं? चार ग्रुप हैं, अमीबॉइड, फ्लैजिलेट, सीलिएट और स्पोरोजोआ। ठीक है बेटे, सबसे पहले हम बात करते हैं अमीबॉइड प्रोटोजोअन। इनको राइजोपोड्स भी कहते हैं, सार्कोनिड्स भी कहते हैं, राइजोपोडा भी कहते हैं, सार्कोनिडा भी कहते हैं। ठीक है, इनमें मूवमेंट जो होता है सुडोपोडिया से होता है। किससे होता है बेटा? सुडोपोडिया। सुडोपोडिया मतलब बॉडी का कोई पार्ट है, बॉडी, बॉडी से ही कोई एक छोटा सा पैर जैसी स्ट्रक्चर निकलेगी, वो रियल पैर नहीं होगा, वो बॉडी का पार्ट ही होगा, लेकिन पैर जैसा दिखेगा, इसलिए इसे कहते हैं pseudopodia. It's a fast false foot. Okay, amoeba, Entamoeba histolytica, Entamoeba gingivalis, ये इसी में आते हैं। अमीबा सबसे कॉमनली नोन प्रोटोजोआ है, जिसके बारे में सबसे ज़्यादा पढ़ा गया है। एंट अमीबा हिस्टोलाइटिका क्या करता है? अमीबोसिस बीमारी फैलाता है। मैं आपको फिर से बताता हूँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है जो मैं बता रहा हूँ। एंट अमीबा हिस्टोलाइटिका अमीबोसिस या अमीबिक डिसेंट्री फैलाता है, जो कि बहुत खतरनाक बीमारी है। इसके बाद में आता है Entamoeba gingivalis. Entamoeba gingivalis क्या होता है? ये पायरिया फैलाता है, ठीक है, सीवियर पायरिया फैलाता है। दांतों के अंदर जो ब्लीडिंग होती है, गम ब्लीडिंग होती है, वो इसी की वजह से होती है, ठीक है। ये जो होते हैं अमीबॉइड प्रोटोजोन, वोरासियस ईटर होते हैं, इनको भूख हमेशा लगी रहती है और ये खाते रहते हैं, ठीक है। अब इनकी खास बात आपको हमेशा सिर्फ़ एक ही याद रखनी है, इनके अंदर मूवमेंट किससे हो रहा है? सूडोपोडिया से। अमीबॉइड प्रोटोजोन में मूवमेंट किससे हो रहा है? सूडोपोडिया से। और इसके तीन एक दो एग्जांपल मैंने बताए थे, अमीबा और एंट अमीबा। दूसरा आता है फ्लैजिलेटा, जिनको मेस्टिकोफोरा भी कहते हैं। इनके अंदर मूवमेंट करने के लिए ऑर्गन कौन सा है? इनका मूवमेंट ऑर्गन है क्या? फ्लैजिला। फ्लैजिला जिसके अंदर nine plus two organism, nine plus two arrangement होता है। एक लंबा धागे जैसा स्ट्रक्चर होगा जो मूवमेंट करेगा और क्या करेगा, आगे ऑर्गेनिज्म को आगे लेके जाएगा। इसके अंदर कौन कौन से ऑर्गेनिज्म आते हैं बेटा, ध्यान से समझना। ट्रिपेनोसोमा, ट्रिपेनोसोमा एक खास तरह की बीमारी फैलाता है जिसे स्लीपिंग सिकनेस कहते हैं। लीशमानिया डोनोवनी एक दूसरा एग्जांपल है, लीशमानिया डोनोवनी। लीशमानिया डोनोवनी भी बीमारी फैलाता है। ट्राइकोमोनास, ट्राइकोमोनास भी बीमारी फैलाता है। इस बीमारी का नाम है ल्यूकेरिया या एक तरह का ये एसटीडी है। ट्राइकोमोनास है जिससे होने वाली बीमारी है ल्यूकेरिया, ये एसटीडी है। ये ज्यादातर लेडीज के अंदर होती है जिसमें वेजाइनल पार्ट से व्हाइट कलर का पानी आता है, ठीक है। तो ये जो तीन है इसके एग्जाम्पल आप याद रख लीजिएगा। इसके बाद में आते हैं सीलिएटा। सीलिएटा के अंदर लोकोमोटरी ऑर्गन क्या होते हैं? सीलिया होते हैं। सीलिया के अंदर भी नाइन प्लस टू अरेंजमेंट होता है, लेकिन फ्लैजिला तो बहुत लंबा और बहुत बड़ा होता है, जबकि सीलिया छोटे होते हैं और पूरी बॉडी पे बहुत सारे होते हैं, ठीक है बेटे, क्लियर है। तो सीलिया जो है अभी किसमें होते हैं? सीलिएटा का मेन एग्जांपल कौन है? पैरामीशियम, जिसको स्लीपर एनिमल क्यूल भी कहते हैं, क्योंकि इसकी स्ट्रक्चर ऐसी होती है जैसे चप्पल पड़ी हो, ठीक है। इनकी शेप फिक्स होती है क्योंकि इनके पर क्या होता है, पेलिकल चढ़ी होती है। पेलिकल मतलब फिजिकली स्ट्रॉन्ग लेयर मैंने कहा था ना, ओके। इनके अंदर न्यूक्लियस क्या होते हैं? दो होते हैं, दो न्यूक्लियस होते हैं, एक बड़ा न्यूक्लियस और एक छोटा न्यूक्लियस। इसके बाद में आते हैं स्पोरोजोआ। स्पोरोजोआ के अंदर लोकोमोटरी स्ट्रक्चर नहीं होता, there is no locomotory structure. इसका एग्जाम्पल क्या है? प्लाज्मोडियम, जो मलेरिया पैरासाइट। इनकी बॉडी पर क्या होता है? क्यूटिकल चढ़ी होती है जो केमिकली इनएक्टिव होती है, ठीक है। जनरली ये पैरासाइट होते हैं। स्पोरोजोआ जनरली क्या होते हैं? पैरासाइट होते हैं। इनमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन किससे होता है? स्पोर से होता है, ठीक है। क्लियर है बेटे?
और ये जो है बीमारियाँ फैलाते हैं। कॉमन, सबसे कॉमन फैलाने वाली बीमारी कौन सी है? मलेरिया। ठीक है, तो ये बात समझ में आई। अब आप कहोगे कि स्पोरोजोआ के अंदर सर लोकोमोटरी ऑर्गन क्यों नहीं मिले? क्योंकि ये तो पैरासाइट है ना, इनके अंदर तो क्या है, इनको किसी के अंदर घुस करके क्या चुपचाप पड़ा रहना है। ठीक है, दूसरी खास बात है कि इनके अंदर केमिकली इनएक्टिव या केमिकली रेजिस्टेंस लेयर मिलती है जिसे बोलते हैं क्यूटिकल। क्यूटिकल क्यों मिल रही है? क्योंकि जब ये किसी के अंदर रहने जाएँगे तो उसकी बॉडी के फ्लूइड, उसकी बॉडी के एंटीबॉडीज उसको मारने की कोशिश करेंगे। तो इसलिए क्या होता है ये कि अब इनके ऊपर क्यूटिकल चढ़ी होती है ताकि ये दूसरों, दूसरे के जो एंटीबॉडी है इसको मार ना सके। समझ में आया बेटे? तो यहाँ आपका जो है प्रोटोजोआ खत्म होता है।